तो आइए आज हम लोग शुरू करते हैं प्रश्नावली एक दशमलव दो। हम लोगों ने इसके पहले प्रश्नावली एक दशमलव एक का टोटल क्वेश्चन और उसके एग्जाम्पल को सॉल्व कर चुके हैं, उस पर प्रैक्टिस कर चुके हैं। और आइए आज हम लोग शुरू करते हैं प्रश्नावली एक दशमलव दो। प्रश्नावली एक दशमलव दो में हम लोग सबसे पहले चलते हैं एक नंबर सवाल पे। हम लोगों का पहला सवाल है कि निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। मतलब कि आपको क्या करना है इसमें कि संख्या दिया हुआ है और आपको उसका गुणनखंड करके उसके अभाज्य गुणनखंड को लिखना है। तो सबसे पहला चीज़ चलिए एक बार फिर से जिक्र कर लेते हैं अभाज्य संख्या की। तो अभाज्य संख्या का अर्थ वो होता है कि वह संख्या जिसमें एक तथा स्वयं को छोड़कर किसी अन्य अंक से भाग न लगे उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए दो है, तीन है, पाँच है, सात है, ग्यारह है, तो ये सारी संख्याएं क्या है जी? अभाज्य संख्या है। तो आपको जो गुणनखंड निकालना है उसमें केवल अभाज्य संख्या होना चाहिए, भाज्य संख्या नहीं होना चाहिए। तो चलिए एक नंबर सवाल हम लेते हैं, एक सौ चालीस है। क्या है जी? किताब में देखिए एक सौ चालीस है। तो एक सौ चालीस का अभाज्य गुणनखंड करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि एक लाइनिंग बनाएंगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं लाइनिंग बना हुआ है। सबसे पहले आपको सोचना है कि एक सौ चालीस में किससे भाग लगेगा। सबसे छोटा अभाज्य संख्या दो होता है, तो देखना है कि दो से भाग लगेगा कि नहीं। तो हम जब दो से भाग देंगे एक सौ चालीस में तो दो सतह चौदह, तो सात लिख दिए नीचे और जीरो का जीरो उतार दिए, यानी लग गया भाग। फिर दो के पड़ा में सत्तर आएगा, तो चलिए इसको चेक करते हैं। दो तिहाई छः, तो सात से छः घटाएंगे तो एक बचेगा, एक पर जीरो दस, तो फिर दो से भाग देंगे तो दो पचे दस। अब पैंतीस है, तो पैंतीस में दो से भाग नहीं लगता है क्योंकि पैंतीस दो के पहाड़ा में नहीं आता है। तो अब हम पाँच से भाग देंगे, तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूने दस, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौका बीस, पचास पच्चीस, पाँच छक तीस, पाँच सते पैंतीस, तो पाँच सते पैंतीस यानी सात मर्त में कटेगा और फिर सात एकम सात हो जाएगा। मतलब कि तब तक कटाना है जब तक लास्ट में एक ना आ जाए। लास्ट में क्या आना है जी? एक ना आ जाए।
तब ये अभाज्य गुणनखंड कहलाता है। क्या कहलाता है? अभाज्य गुणनखंड। तो आपको अभाज्य गुणनफल लिखना है तो नीचे लिख देंगे अतः अभाज्य गुणनफल बराबर, जो आप देखो अभाज्य जो जिस जिस संख्या से आपने भाग दिया है, सबसे पहले आपने दो से दिया तो दो लिख दिए गुणा, फिर दो से दिया तो दो लिख दिए गुणा, फिर पाँच से भाग दिया तो पाँच लिख दिए गुणा, और फिर सात से भाग दिए तो सात लिख दिए। तो ये हमारा आंसर हो गया अभाज्य गुणनफल बराबर दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे सात। कहीं कहीं आंसर में ऐसा होता है ना कि अगर जैसे कि दो दो ठो है, दो कितना है इसमें, दो है, तो कहीं कहीं लिख देता है दो का पावर दो, अगर तीन को रहता है तो दो का पावर तीन। तो ये भी सही है और वो भी सही है, दोनों अपने अपने जगह पर क्या है, सही है। ठीक है, तो इसको उतार लीजिए। आइए अब हम लोग सवाल नंबर दो पर चलते हैं। दूसरा सवाल है एक सौ छप्पन, किताब में देखेंगे क्या लिखा है, एक सौ छप्पन। तो एक सौ छप्पन में भी अगर हम दो से भाग देंगे तो दो से भाग लग जाएगा। तो चलिए देखते हैं, दो सते चौदह, तो सात नीचे लिख दिए और ऊपर पंद्रह है, तो दो सते चौदह, तो पंद्रह से चौदह घटाएंगे तो क्या बचेगा, एक बचेगा, तो एक पर छः सोलह, तो दो अठे सोलह, तो अठहत्तर आ गया। क्या आ गया जी, अठहत्तर। फिर हम दो से भाग देंगे तो दो तिहाई छः, सात से छः गया तो एक बचेगा, फिर एक पर आठ अठारह, तो दो नवा अठारह, तो आ गया उनतालीस। फिर तीन से भाग देंगे तो तीन एकम तीन, तीन त्रिका नौ, तो आ गया तेरह। अब तेरह में केवल तेरह से ही भाग लगेगा क्योंकि तेरह एक अभाज्य संख्या, और आपको पता है कि अभाज्य संख्या में या तो एक से या उसी अंक से भाग लगेगा, तो हम तेरह से भाग देंगे तो तेरह एकम तेरह, तो लास्ट में कितना आ गया, एक आ गया। तो लिखेंगे अतः अभाज्य गुणनफल बराबर, साइड में देख लीजिए, दो दो यानी दो ठो दो है, एक तीन है, एक तेरह है, तो लिख देंगे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तेरह, तो ये हमारा आंसर हो गया। इसको उतार लीजिए। आइए तीन नंबर सवाल को हम लोग देखते हैं, तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस।
यानी कि अड़तीस सौ पच्चीस। सबसे पहले हम भाग किससे दिए हैं जी? तीन से। तो तीन एकम तीन, फिर आठ बचा तो तीन दूना छः, तो आठ से छः हो गया दो, दो पर दो बाईस हो जाएगा, तीन सते इक्कीस, बाईस से इक्कीस गया तो एक, एक पर पाँच पंद्रह, तो तीन पचे पंद्रह, तो कितना आ गया जी? बारह सौ पचहत्तर, एक हज़ार दो सौ पचहत्तर आ गया। फिर भाग देंगे तीन से, तो तीन चौका बारह, फिर भाग देंगे सात में तीन से, तो तीन दूना छः, और सात से छः गया तो एक बचा, तो एक पर पाँच पंद्रह, तो तीन पचे पंद्रह। अब भाग देंगे पाँच से चार सौ पच्चीस में, तो पनवा अठे चालीस, पनवा अठे चालीस, और बयालीस से चालीस घटाएंगे तो कितना आएगा बताइए, कितना आएगा? हाँ दो आएगा। तो दो पर पाँच क्या होता है? पच्चीस होता है, तो पचाहा पच्चीस। अब ये पचासी आ गया, फिर पाँच से भाग देंगे तो पाँच एकम पाँच, नीचे एक लिख दिए, और आठ से पाँच घटाएंगे तो तीन, तीन पर पाँच पैंतीस, तो पाँच सते पैंतीस, तो कितना आ गया? सत्रह आ गया। अब सत्रह एक अभाज्य संख्या है, और जब अभाज्य संख्या आएगा तो किसी भी दूसरे अंक से वो भाग लगेगा नहीं, तो हमें सत्रह से ही इसमें भाग देना पड़ेगा। तो सत्रह एकम सत्रह, तो ये हमारा सवाल कंप्लीट हो गया। तो लास्ट में लिख देंगे अतः अभाज्य गुणनफल बराबर तीन गुणे तीन, क्योंकि दो ठो तीन आया है, दो ठो पाँच है और एक सत्रह है। तो इस तरह हमारा आंसर हो गया। इसको उतार लीजिए। आइए अब हम लोग सवाल नंबर चार को देखते हैं। हमारा चौथा सवाल है पाँच हज़ार पाँच, कितना है जी? पाँच हज़ार पाँच। तो सबसे पहले हम पाँच से भाग देंगे, तो पाँच से कम पाँच, तो नीचे एक लिख दिए, फिर जीरो दो सौ है तो जीरो उतार दिए, और फिर पाँच से कम पाँच, तो कितना आ गया? एक हज़ार एक। अब इसमें हम भाग देंगे सात से, तो सात से जब भाग देंगे दस में, तो सात एकम सात, तो दस से सात गया तो तीन, तीन पर जीरो तीस, तो तीस में भाग देंगे सात से, तो सात चौका अट्ठाईस, तो तीस से अट्ठाईस कटाएंगे तो दो आएगा, और दो पर एक इक्कीस, तो भाग देंगे सात से इक्कीस में, तो सात त्रिका इक्कीस, तो कितना आ गया? एक सौ तैंतालीस।
फिर भाग देंगे ग्यारह से, तो ग्यारह से जब भाग देंगे तो ग्यारह कम ग्यारह, चौदह से ग्यारह गया तो तीन, तीन पर तीन तैंतीस और ग्यारह तिहाई तैंतीस, तो तेरह आ गया। अब तेरह में केवल तेरह से ही भाग लगेगा क्योंकि तेरह एक अभाज्य संख्या है और अभाज्य संख्या में केवल अभाज्य संख्या मतलब उसी संख्या से ही भाग लगता है। तो तेरह कम तेरह तो एक आ गया, तो हमारा अभाज्य गुणनफल क्या हो गया, पाँच गुणे सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह। तो इसको भी उतार लीजिए। अब एक नंबर का लास्ट क्वेश्चन पाँच नंबर, सत्रह हजार सॉरी सात हजार चार सौ उनतीस, सात हजार चार सौ उनतीस। इसमें सबसे पहले भाग लगेगा सत्रह से, क्योंकि किसी भी अन्य अंक से आप चेक कर सकते हो इसमें भाग नहीं लगेगा, तो हम डायरेक्ट भाग देंगे सत्रह से। जब सत्रह से भाग देंगे तो पहले चौहत्तर है, तो सत्रह चौका अड़सठ, चौहत्तर से अड़सठ घटाएंगे तो छः बचेगा, तो छः पर दो बासठ, सत्रह तिहाई इक्यावन कर देंगे, तो बासठ से इक्यावन जब घटाएंगे तो ग्यारह बचेगा, तो ग्यारह पर नौ बैठाएंगे तो एक सौ उन्नीस, और सत्रह का पढ़ा सात बार पढ़ेंगे, सत्रह सत्रह उन्नीस सौ यानी एक सौ उन्नीस, तो सात मर्त में कट जाएगा यानी कि चार सौ सैंतीस आ गया। अब उसके बाद इसमें भाग लगेगा उन्नीस से, और किसी भी अंक से इसमें भाग नहीं लगेगा, तो उन्नीस का उन्नीस, उन्नीस दूना अड़तीस, तो तैंतालीस से अड़तीस घटाएंगे तो पाँच बचेगा, और पाँच पर सात संतावन कहलाता है। उन्नीस के पढ़े में संतावन तीन मर्त में आता है, उन्नीस तिहाई संतावन, तो ये भी कट गया तेईस मर्त में, और तेईस तो केवल तेईस से ही कटेगा क्योंकि तेईस एक अभाज्य संख्या है। तो अतः अभाज्य गुणनफल बराबर सत्रह गुणे उन्नीस गुणे तेईस। तो इस तरह हमारा एक नंबर सवाल कंप्लीट हो गया, इसको भी उतार लीजिए।